बच्चे, मैं आपकी सदा साथ हूँ ओम शंती, आज बाबा चार प्रकार की सेवा है और इससे हम निरंतर सेवाधरी कैसे बन सकते हैं इसके उपर हमें इशारा दे रहा है मुरली की तारिक है 6 नवेंबर 87 बाबा कहता, सारे दिन में भिन्य भिन्य प्रकार से सेवा कर सकते हो इसमें एक है स्वर की सेवा स्वर की सेवा अर्थात, स्वर के ऊपर संपन्न और संपूर्ण बनने का सदा अटेंशन रखना आपके इस पढ़ाई के जो मुख्य सबजेक्ट्स है ज्यान, योग, धारणा, सेवा वबा कहते आपके इस पढ़ाई के जो मुख्य सबजेक्ट है उन सब में अपने को पास्वित ओनर बनाना है तो इसमें ज्ञान स्वरुप, याद स्वरुप, धारणा स्वरुप सब में संपन्न बनना है तो ये स्व स्व तो ये स्व सेवा सदा बुद्धि में रहे ये स्व सेवा स्वता ही आपके संपन्न स्वरुप द्वारा सेवा कराती रहती है लेकिन इसकी विधी है अटेंशन और चेकिंग स्वा की सेवा कैसे होगी खुद को अटेंशन रखो खुद के ओपर और चेक करो स्वा की चेकिंग करनी है दुसरों की नहीं करनी तो पहली सेवा कौन सी है स्वा की दुसरी है विश्व सेवा जो भिन्न भिन्न साधनों द्वारा, भिन्न भिन्न विधी से वाणी द्वारा वा संबंद संपर्क द्वारा करते हूँ, किसी को मेसेज दे दिया, कोई टीवी पर प्रोग्राम कर दिया, कई भाशन कर दिया, तो कहीं न कहीं किसी फॉर्म सें विश्व में ये मेसेज स्प्र कर रहे हैं सेंटर को हम धन से सपोर्ट कर रहे हैं कहीं तन से सपोर्ट कर रहे हैं सेंटर की साफ सपाई है भोजन बनाना है भंडारी संभालना है चो भी है यह यज्य सेवा हम कर रहे हैं चोथी है मनसा सेवा पहली है स्वकी दूसरी है विश्वकी जो वानी द्वारा करेंग तीसरी है यज्य सेवा, तन से यधन से करेंगे, चोथी है most important मनसा सेवा, अपनी शुब भावना, स्रेष्ठ कामदा, स्रेष्ठ गृत्ती, स्रेष्ठ वाइबरेशन, द्वारा किसी भी स्थान पर रहते हुए, अनेक आत्मों की सेवा कर सकते हो, इसकी विदी है लाइट हाउ माइट हाउस बनना, लाइट हाउस एक ही स्थान पर स्थित होते, दूर दूर की सेवा करते हैं, ऐसे आप सभी एक स्थान पर होते, अनेकों की सेवा के अर्थ निमित बन सकते हो, इतना शक्तियों का खजाना जबा है, तो सहच कर सकते हो, एक ही जगा पर बैठे हैं, सारे विश्व के लिए शुब भावना कर रहे हैं तो जैसे अभी कोरोना काल होकर गया या अभी जो आने वाली परिस्तिती है जहां हम बाहर नहीं चाह सकते हैं तो यह सेवा कितनी इंपॉर्टन्ट होगे लेकिन कौन कर से कगाय सेवा अगर शक्तियों का खजाना जमा है तो कर सकते हैं इसमें स्थूल साधन वा चांस वा समय की प्रॉब्लम नहीं है सिर्फ लाइट माइट से संपन्न बनने के आवश्यक्त है बेड़ पर लेटे-लेटे भी अगर बीमार है लेटे-लेटे भी मन सेवा कर सकते हैं तो सदा मन बुध्धी व्यर्थ सोचने से मुक्त होना चाहिए मन मना भव के मंत्र का सहच स्वरू होना चाहिए तो ये चारो प्रकार की सेवा क्या निरंतर सेवा धारी नहीं बना सकते चारो ही सेवाओं से हर समय कोई न कोई सेवा करते रहो तो जिन आत्मों की कंप्लेंट रहे तिन हम सेवा नहीं कर सकते हैं कैसे करें बाबा इस मुरली में वो बता रहा है तो बाबा कहते हैं ऐसी चार स्टकार के सेवा से कोई न कोई सेवा हमेशा करते रहो तो सहज निरंतर सेवाधारी बन जाएंगे और निरंतर सेवाओं पर उपस्तित होने के कारण सदा बीजी रहने के कारण सहज माया जीत बन जाएंगे चारो ही सेवाओं से जिस समय जो सेवा कर सकते हो वो करो लेकिन सेवा से एक सेकंड भी वंचित नहीं रहो 24 गंटा सेवाधारी बनना है 8 गंटे के योगी वा सेवाधारी नहीं लेकिन निरंतर सेवाधारी तो सहज है न? और नहीं तो स्वकी सेवा अच्छी जिस समय जो चांस मिले वो सेवा कर सकते हो कई बच्चे शरीर के कारण वा समय न मिलने के कारण समझते हैं कि हम तो सेवा नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर चार ही सेवाओं में से कोई भी सेवा में विधी पुर्वक बीजि रहते हो तो सेवा की सबजेक्च में माक्स जमा हो जाती है और यह मिले हुए नंबर मना अंक फाइनल रिजल्ट में जमा हो जाएंगे बाबा ने का ना कुछ नहीं है तो घर बैठे बैठे शुब भावना दे दू अपनी सेवा करो क्या में धारना स्वरुप बना ज्यान स्वरुप बना योग स्वरुप बना ये चेकिंग करो तो बा कि निरंतर रहे वैसे सेवा में भी सदा लिंक जुटा रहे श्वासों श्वास यान और श्वासों श्वास सेवा हो इसको कहते हैं बैलन्स तब ही हर समय ब्लेसिंग प्राप्त होने का अनुभव सदा करते रहेंगे और दिल से सदा स्वता ही आवाज निकलेगा कि आशिर आशिर वादों से उड़ती कला के अनुभव से उड़ रहे हैं तो सेवा में बीजी है लेकिन उसके साथ साथ क्या चाहिए याद का बैलन्स भी चाहिए तो क्या कहेंगे दुआउं से पलने वाली आत्म हैं चार प्रकार की सेवा में से कोई न कोई सेवा करते रहना है आज सारा दिन अटेंशन रखना है अपनी सेवा और मनसा सेवा के उपर अच्छा ओम शांति कहा है आटेंशन रखना है।